नमस्कार आप देख रहे हैं तेश खबर 24 और वक्त है खबरों का रगे हाथ पकड़े जानने के बाद रिश्वत खोर कैसे अपना रण बदलता है इसका एक ताजा उधारण गौालियार में देखने को मिला है जहां तिर्यब्रुडी के कारेपारान यतरी पीके गुप्ता को गौालियार लोकाईट पुलस ने 15,000 रुपय के रिश्वत लेते हुए रगे हाथो गरफतार किया है इसमें रिश्वत खोर इंजिनियर खुद को बचाने के लिए रोते गिड़गिड़ाते पुलस अधिकारियों के पैर छूते हुए दिखाई दे रहा है गौालियार लोकाईट पुलस की टीम ने विजली के एक लास थेकेदार महेंडर सिंग बैस के शिकायत पर लोकुनिर्मार दभाग के E&M के कारे पालनियत जी पीके गुप्ता को रिश्वत देते पकड़ा है महेंडर ने भिंड कलेक्टर के बगले पर पुजली का काम किया था जिसका करीब 3 लाख रुपए का बिल भुपदान करने के बदले इंजुनियर्मार गुप्ता ने 75,000 रुपए रिश्वत की मार की थी 55,000 रुपए वो पहले ले चुका था बाकी पैसों के लिए दबाव बना रहा था जिसके बाद ठेकेडार महेंडर सिंग ने लोका युप्त में शिकायत कर दी और फिर लोका युप्त ने EEP के गुप्ता को रिश्वत लेते रगी हाथों पकड़ लिया पक्रेज आने के बाद जब लोका युप्त के टीम इंजिनियर गुप्ता के हाथ धुलवाने के प्रयास करने लगी तो इंजिनियर गुप्ता ने नोतंग की शुरू कर दी बिमारी का नाटक करने लगा बीपी, सीने में दर्द की बात करने लगा बोलने लगा मैं मर जाओंगा हालात को समझते हुए लोकायुक ने वहाँ एम्बुलेंस बुला कर खड़ी कर वाली एम्बुलेंस आने के बाद दे रिश्वत खोर EEE खुद को बचाने के फ्रयास करता रहा बोला मेरे बच्चे हैं मैंने कुछ नहीं किया है मैं मर जाओंगा वो पुलस अधिकारियों के पैरों में गिरने लगा अपने शरीर का पुरावजन पुलस अधिकारियों पर छोड़ दिया लोका युद पुलस के अधिकारियों ने कहा कि ये हमारी कारवाई का हिस्ता है आप को अपरेट कीजिए सिनियार अपसरों ने गुप्ता को बहुत समझाया तब बहुत मुश्किल के बाद लोका युद के अधिकारी रिश्वत खोर EEP के गुप्ता की हाथ धोलबा पाई हाथ धोते ही पानी का रंगुला भी हो गया उसके बाद अधिकारियों ने गुप्ता की जेब में रखे रिश्वत के रुपए 15,000 रुपए निकाले और नोटों के नमबरों का मिडान कर फिर उसके खलाब ब्रस्ट अचार निवारन नधिनियम की धाराओं में मामला दर्ज कर उसे ओफिशली गरप्तार कर लिया आपको बता दे कि 15,000 रुपए के रिश्वत लेते हुए पकड़े गए PWD की E&M शाखा के EEP के गुप्ता एक 60 वर्ष के हैं यानि वो रिटार्मेंट के नजदीक है ऐसे में रिश्वत खोरी करते हुए पकने जाना उनके लिए मुसीवत बन सकता है वैरहाल इंजिनियर गुप्ता की नोटंकी का ये वीडियो सोशल मेडिया में तेजी के साथ वाराल हो रहा है इस नोटंकी छोड़ो ये जब थालतो नोटंकी लगद करो तो पर अपके इंवानी आपके इस तो शुट गया तो पर आसां तो आंगे आपको एक रिल्क्स हो पाहिसा सांडु पाहिसा से भाइसाटने पांचा है उसते बाद नहीं कर दोंगे जो ऊपने जलो ये अपर अपर में आँ ! इसां में हो आते हैं सबाँ टेरह की पे यहां पुझा आā आते हैं.. हुआ अप आप एक हास थोगार्स सील हो आपाई स्हाइट जाहित। इंसे हाथ दो हाँ ब कला र Confederate इंसे हुआ जए पलाए अम भॉत रहए अप हाथ मोथाना हुआ अब भधा इना पाही नाई नगा पॉल्ड है यार। वे जो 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 करें लेने में भाइस में कर दिया ही निए वायव कि अगरश दोने हैं मे खालख आहा है निए थोचुटरेज्च से आई वायव मेला है जांपर ताणी तो है निए पाला है याप्यूक्त सुर्दा जैग करें जा याप्याख विस्तुट है में यूल बघभा भाला… जा सकता प्साहत। सुनमे की। बड़ी आंप 밑 तो या कत दो ईूमनी आपकाने विल, बटा हुful यह जा भाया कशनक की तरीय हिरु्ट में गाया म Jetzt समय कोपरेंस करो में देता हुआ हुआ है अगर पर मिलान का लाप यह जिहए जिए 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 में आप नोड को जाल लो गायक डाल लो गायग अजिए अग्णिन को जाल मेरे को जो एप इन नोड पन्हों नम्ट मिलागे एक सरी महान सिंग बैस सिद्धत एक लास टेकेदार है गादियर की वो उनोंने क्लेक्टर बेंड के बंगले में कोई बिद्धुत का काम किया था जिसका करीब 3,000,000 रुपए का पिल उनका पेंडिंग था उस बिल को पास करने के संबंद में जी कारपाला में अंत्री हैं सिरीफ B.K. गुपता जी डिवीजन ग्वालियर इएंडेम जो साखा है बीड़ो बीटी उसके उनके द्वारा 70,000 रुपए की मांग की गई थी फर्यादी की द्वारा ऐसा बताया गया कि उसने 55,000 रुपए 5 दिन पहले दे दिये हैं 15,000 रुपए और मांगे गई इस बात इस शिकायत की हमारे द्वारा पुस्की की गई और पर्थमता है ये सही समझ में आई तो आज 15,000 रुपए की रिस्वत लेके फर्यादी के साथ प्रेप आउजद किया उसमें 15,000 रुपए रस्पथ लेते विए सिर्फ बीके गुपता जी को पकड़ा गया है मेला ग्राउन में जो एलेक्ट्रिक केमप है उसके सामने की जाए है कुछ गवरार बीपी के पेसेंट है तो यहतियातन हमने डॉक्टर को बलवाया उनका एम मामला ट्रेप हो चुका है लेकल निखा पड़ी अभी अम लोग कर रहा है जी कैसे क्या है मैं ठेकेदारी करता हूं तो अभी अमने गेंड में काम दिया था क्लेक्टर साथ के दंदे पर तो वहां मेरा रणिंग बिल था दो लाग बादता रहा तो इनोंने मुझे पांड क आपको बिल चाहिए नहीं है नहीं साथ किसको पाई से जमा कराईगी तो मैंने का कितने करादू तो पिछत्तर है मैंने मेरे पैपी नहीं है कम है तो परसो तो तीन दिन पहले मैंने को पच्पन आया रुपे बेज़ दिये थे आप इनके घर विजवाई तो बेटे क्यास परसों मेरे पास पैसा देने के एक दिन बात बोले पैसे कम है आप पैसे और वेज़िये मैंना का मेरी बच्ची बीमार है अभी घर पे में एक आग दिन में देंगा जिद्ध कर गए कि लिज़ा पैसे भी चाहिए तो एक कल पैसा मांगने आए तो मैंने लोक आएक्ट में मेरी मदद की कल इनकी रिकोर्टिंग होई यही पर मेले में और आज यह पर पैसा लेने आए तो एक रहसे